Shut up and sit down.
तो चलिए आइए अब हम लोग आगे बढ़ते हैं 12.2 let us understand the text पे। 12.2.1 part 1 stanza 1, weavers weaving at the break of the day dot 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 a newborn child. देखिए इसमें ये पहला है, ये दूसरा है, ये तीसरा, ठीक है, फर्स्ट सेकंड थर्ड, तीन अलग अलग सिचुएशन के बारे में यहाँ बात किया गया है। तो हम लोग पहले सिचुएशन के बारे में बात कर रहे हैं। Have you ever notice the colours we choose for a newborn baby's clothes? क्या आप कभी ये ध्यान दिए हैं कि जब किसी बच्चे का जन्म होता है तो उसके लिए जो हम लोग कपड़ा लेते हैं तो उसका क्या कलर हम लोग इस्तेमाल करते हैं? Why do you think we choose these colours? हम लोग इन रंगों का इस्तेमाल क्यों करते हैं? In the first stanza the poet Sarojini Naidu describes weavers weaving cloth in the early morning. सबसे पहला जो स्टैंजा है ये वाला, इसमें सरोजिनी नायडू जी ये बात कह रही हैं कि जो बुनकर हैं वो सुबह सुबह कपड़ा बना रहे हैं। She asked the weaver why are they weaving a cloth for a particular colour. वो बुनकरों से पूछती हैं कि आप एक रंग के कपड़े क्यों बना रहे हैं। They say that the clothes they are weaving is the color of a halcyon's wing. वो बोलते हैं कि ये जो कपड़ा है ये हेलिकॉन, जो कि एक हेलिकॉन विंग की तरह, विंग क्या होता है? विंग होता है पर, हेलिकॉन एक तरह की चिड़िया होती है जो कि रंग बिरंगी होती है, बहुत ही सुंदर होती है, उसके जैसा बना रहा हूं। It is beautiful blue because it will be used for making the clothes of a newborn child. ये बहुत ही सुंदर है और इसका रंग ब्लू है, नीला, क्योंकि यह एक जन्मौते बच्चे के लिए बनाया जा रहा है। अब चलिए इससे रिलेटेड हम लोग क्वेश्चन आंसर्स करते हैं। In text question 12.1, answer the following questions. अब जो क्वेश्चंस दिया उसका हम लोग को आंसर करना है। Complete the following sentences. The weaver are weaving the cloth for dash. They are compared to dash because of the similarity of color that is blue. अब देखिए एग्जाम में जब ऐसा क्वेश्चन आएगा क्वेश्चन उतारिएगा। इसका आंसर है the weaver are weaving the clothes for a new born child. They are compared to the wings of the halcyon bird. Okay, Because of the similarity of the colour blue. अब जो हैल्कॉन बर्ड है, चिड़िया, उसका जो रंग है पर का, विंग्स का, वो ब्लू होता है। ठीक है, बहुत ही सुंदर होती है। आप एक बार गूगल में सर्च कीजिएगा, ये वर्ड टाइप कीजिएगा, आपको उस चिड़िया का फोटो नजर आएगा। Gay in line 2 means bright. Which mood of the weaver does it indicate? Tick the right answer. अब गे जो वर्ड इस्तेमाल किया है सेकेंड लाइन में, इसका मतलब है ब्राइट, चमकदार। तो यहाँ पे जो वीवर है, बुनकर है, उसके किस मूड के बारे में बताया जा रहा है? Of cheerfulness, of frustration, of sadness. Answer होगा ऑफ चीयरफुलनेस, वह खुश है। What is the similarity between morning time of the day and the birth of a child? अब देखिए, दिन के सुबह के समय और जो बच्चा है उसका जन्म, इसमें क्या सिमिलैरिटी है, क्या चीज एक जैसा है? Morning time is the beginning of a day and the birth of a child is the start of a new life. Morning time क्या है? यह दिन का शुरुआत है और एक बच्चे का जन्म उसके जिंदगी का शुरुआत है। Both the morning and the child are fresh and new to this world. दोनों ही, सुबह हो या वह बच्चा हो, वो फ्रेश हैं और इस दुनिया में वो अभी नए हैं। Let us do 12.2। अब हम लोग चलिए 12.2 सेक्शन को करते हैं। Read the poem to your friend and enjoy its rhythm. अब देखिए, जो पोएम है वो आप अपने दोस्त के संग पढ़िए और जो उसका रिदम है, जो ताल है उसकी, वो आप उसका आनंद लीजिए। Rhythm in writing is like the beat in music. अब देखिए, लिखने में जो हम लोग ताल का इस्तेमाल करते हैं वह संगीत में एक बीट की तरह इस्तेमाल होती है। When do you know that in poetry rhythm implies that certain words are produced more forcefully than the others? क्या आपको ये पता है कि जो हम लोग पोएट्री पढ़ते हैं, कविता पढ़ते हैं, उसमें जो रिदम होता है, जो ताल होता है, ये हम लोग तब इस्तेमाल करते हैं जब हम लोग को किसी वर्ड पे बहुत प्रेशर करना है दूसरे वर्ड से ज़्यादा। Some words may also be held for a longer duration. कुछ कुछ ऐसा वर्ड भी है, कुछ कुछ ऐसे शब्द भी हैं जो हम लोगों को काफ़ी लंबे ड्यूरेशन तक के लिए पढ़ना पड़ता है, उस पर स्ट्रेच देना पड़ता है। Rhythm is also created by repeating words और फ्रेजेस। रिदम हम लोग तब भी बनाते हैं जब हम लोग एक वर्ड को रिपीट करते हैं या एक फ्रेज को रिपीट करते हैं। Sometimes by repeating whole lines and sentences. कभी कभी हम लोग पूरे लाइंस को या सेंटेंसेस को भी रिपीट करते हैं। Listen to the poem again, note down the words and phrases repeated. अब देखिए, ये जो पोएम हम लोग पढ़े हैं, ठीक है, इसमें बहुत सारे ऐसे वर्ड्स हैं और फ्रेजेस हैं जो रिपीट हुए हैं, ठीक है।
अच्छा, words and phrases repeated, weavers weaving, why do you weave, we weave. ठीक है, ये बहुत बार इस्तेमाल किया गया है। आइए मैं आपको दिखाता हूँ पोएम में। ये देखिए, weavers weaving, weavers weaving, weavers weaving. ठीक है, why do you weave, why do you weave, why do you weave, we weave, we weave, we weave. तो देखिए ये रिपीट हुआ है बार बार, ये वर्ड्स और फ्रेजेस। ठीक है, In the poem there is one voice asking a question and the other answering it. Listen to it once again. Whose voice are these? अब देखिए ये जो पोएम है इसमें एक जन का आवाज ऐसा है जो सवाल पूछ रहा है और दूसरा आवाज ऐसा है जो जवाब दे रहा है। आपको इस पोएम में ये चीज बताना है कौन सा आवाज किसका है। The voice of the poet asking questions and the voice of the weaver answering the poet. जो क्वेश्चन पूछ रहा है वो आवाज पोएट का है। पोएट कौन है? सरोजनी नायडू जी। और जो आंसर कर रहा है वो वीवर्स का है, बुनकरों का आवाज है।